तरीके से एक्सप्लोर करने वाले हैं। सबसे पहले इस जगह के बारे में जान लेते हैं। इस जगह को सिंगराटोली कहा जाता है, जो कि भंडा थाना के अंतर्गत पड़ता है। जिला इसका लोहरदगा होने वाला है। नेतरौट जाने वाले रास्ते में पड़ता है। नेतरौट से इसकी दूरी लगभग 90 किलोमीटर है। देखो यहाँ पर पेड़ों की खूबसूरत छाया में बाजार लगाया जाता है। भाई साहब घने पेड़ों का फायदा यही है। और यहाँ से देखो सारा देसी सामान बिकना शुरू हो जाता है। ये देखो यहाँ पे आलू बिक रहा है, यहाँ पे बिक रहा है टमाटर। कैसे काका टमाटर? टमाटर बीस रुपया किलो। टमाटर एकदम फ्रेश है, बिना दाग वाला। और उसके बगल में यहाँ पर देखो एकदम ताज़ा ताज़ा निकल रहा है फ्रेंच बीन। कैसे है? कैसे किलो बैगन? भाई साहब दस रुपया किलो बैगन। और देखो सुंदर से सजाया हुआ है दुकान। झंगी कैसे है? पाँच रुपया। ये देख लो भाई साहब, आपको यहाँ मिल जाएगा इतना सारा सस्ता सब्जियाँ। आगे आपको दिखाएंगे देसी केला। ये क्या है? गाछ पर पकल की कॉबेट है, दवाई डाल के पकाया है ना काकी? बहुत बढ़िया। कुछ नहीं दिए हैं। कैसे दे रहे हैं आंटी एक दर्जन? ये देख लो ऑर्गेनिक केला, इसी को बोलते हैं देसी केला, जो आपको यह मिल जाएगा। उसके बाद देखो यहाँ पे प्याज का वैरायटी है। ये है नासिक, ये है मद्रासी। सही बोले हैं ना काकी? कैसे दे रहे हैं दोनों प्याज? ये पच्चीस है, ये बीस है। टेस्ट ज़्यादा किसमें आता है? और ये थोड़ा सूखा प्याज है। भाई साहब अगर नॉनवेज वगैरह कुछ भी बनाते हो तो देखो प्याज का डिफरेंस हमने आपको बता दिया है। और यहाँ पर देखो एक बहुत अच्छा सा दुकान मसाला लगा हुआ है। देखो सूखा मिर्चा एकदम तगड़ा है। सोयाबीन का भी वैरायटी है, छोटा बड़ा बहुत बढ़िया। और उधर गरम मसाला रखा हुआ है। अच्छा तो क्या रेट चल रहा है अभी आपके यहाँ पे? गोलकी कैसे किलो मिलता है? सत्तर से सौ किलो। अगर कोई ज़्यादा लेता है तो किलो में कोई नहीं खरीदता है। अगर कोई ले लिया बाय चांस तो कुछ कम कर देते हैं। अच्छा तो रेट जो है मतलब फिक्स है क्या? और यहाँ पे देखो महुआ बिक रहा है। महुआ है, कैसे है झारखंडी का सोना? कैसे दाम? चालीस रुपये प्रति किलो। देख लो चालीस रुपया भाई साहब महुआ मिल जाएगा। और इस साइड पर देखो खीरा, गर्मी में भाई साहब तराव दिलाएगा, है कि नहीं? भैया एक खीरा खाओ, पानी भूल जाओ। आपका खीरा है, कैसे किलो दे रहे हैं? बीस रुपया किलो। और यहाँ पर देखो लहसुन, देसी लहसुन है। कैसे है काका? ये देखो छोटा छोटा अस्सी रुपया किलो लहसुन मिल जाएगा। और यहाँ पर दिखाएंगे आपको एक साग का स्पेशल दुकान। खाली भाजी है, यहाँ पे लाल साग है, मेथी है, पालक है, धनिया पत्ता है। ये क्या है?
भतुआ, अच्छा मेथी सग है। और यहाँ पे ये सग कैसे मुठा दे रहे हैं भाई, देख लो एकदम ताज़ा ताज़ा साग मिल जाएगा। और उसके बाद देखो यह पपीता भी है। और जो फल वगैरह देख रहे हो ना, ये सब पका हुआ रहता है। यहाँ पर तो साग ही मिलेगा। यहाँ पर देखो टमाटर छोटा वाला, इस साइड पर गाजर। कैसे है काका गाजर? चालीस रुपया गाजर। देखो अभी सस्ता है, जितना आपको हलवा बना के खाना है खा सकते हो। और इस साइड पे है भिंडी। कैसे है भिंडी दीदी? तीस रुपये भिंडी। अच्छा खींचा है, बहुत बढ़िया भाई साहब खींचा है। और इधर देखो खीरा, ये खीरा देख रहे हो छोटा वाला, जिसमें दाना दाना निकल जाता है, यही बहुत बढ़िया मीठा मीठा लगता है। खीरा है, कैसा खीरा, कैसे खीरा चाचा दे रहे हैं, बढ़िया बढ़िया तो भैया ले लिए, बहुत बढ़िया है। और इधर देखो सिंगार पतर का दुकान, मतलब बाजार आपको बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं, लेकिन सामान हर कुछ मिलेगा। ये देख लो कॉपी, किताब, कलम, धागा, सुई, रुमाल, झोला। यहाँ देखो कितना बढ़िया दुकान लगा हुआ है, मतलब बाजार घूम कर ना मजा आ रहा है। इधर देख लो राशन का बड़ा अच्छा सा दुकान है। और यहाँ पर कुछ नया चीज़ दिख रहा है, ये फूल, ये तो हम लोग जानते हैं, बेन साग है। यह क्या फूल है? कचनार। ये देखो कचनार फूल है, क्या काम में आता है? वैसे ये सब्जी बनता है, सब्जी बनता है, मुंजिया बनता है। भाई लोग आप जो ये कभी खाए हो कि नहीं, मेरे को कमेंट करके बताना। मतलब आज बाजार में आया है। क्या वाह कचनार फूल है, कितना रुपया खेजा? ये देखो दस रुपया में इतना सारा आपको कचनार फूल मिल जाएगा। इधर भी देख लो, ये क्या है? ये तो कच्चू पत्ता है। हम ये देख लो भाई, इस बाजार में कुछ कुछ नया चीज दिख रहा है। कच्चू पत्ता कितने का है आंट? अच्छा ये सही बोले आप भाई, आपको जो मन करता है, पकड़ी बनाना है पकड़ी बनाओ, सब्जी बनाना है सब्जी बनाओ। और इधर एक दुकान दिखाएंगे आपको, रोजमर्रा आइटम देख रहे हो, निमकी, सेव, दाल मोट भी है, चना, ये सब बना हुआ है। कितने का है ये सब थैला अंकल? बीस का है। कैसे देते हैं दल मोट? प्रति किलो सौ रुपया, सौ प्रति किलो, बहुत बड़। ये क्या है? खरीद करके अपने से बनाते हैं सब चना दाल, बहुत बढ़िया। और उधर देखो गर्मा गर्म आंटी गुलगुला छान रही है। बाजार में भाई आपको घर ले जाने से लेकर यहाँ पे खाने का हर चीज़ मिलने वाला है। अब हम लोग आ चुके हैं नॉनवेज के बाजार में, और भाई साहब नॉनवेज का बाजार भी ज़्यादा दूर नहीं, ठीक बगल में ही है। और यहाँ देखो ताज़ा ताज़ा मछली ये सब बिक रहा है। यहाँ पे जो है ना चिगड़ी भी रखे हुए।
देखो छोटा वाला कैसे चिगड़ी दादा, पचास से सौ किलो, पाँच सौ किलो में डिस्काउंट नहीं, डिस्काउंट तो नहीं होता है। अच्छा तो भाई साहब देखो जो है खुलकर बता दिए हैं रेट जो है इनका। और यहाँ देखो ये है आपका रुई मछली अंडा वाला है, ये कैसे चाचा? बहुत अच्छा। और यहाँ देखो सुखल मछली क्या नहीं मिल रहा है इस बाजार में। ये देखो कैसे है, सौ रुपया प्रति किलो रेट है। बहुत बढ़िया। ये देखो और इसके बाद मेन चीज़ हम दिखाने वाले हैं जिसके लिए हम आए हैं यहाँ पर, और वो होने वाला है खस्सी का मीट। ये देखो इस चीज़ के लिए ही भाई साहब अपने आए हैं। छिलके और मीट यहाँ पर देखो क्वांटिटी पूरा ढेर लगा हुआ है। इस साइड पर पंजरी गत के रखा हुआ है, रान चाप चर्बी, और उस साइड पर देखो मुड़ी है। और यहाँ पर है दुकान के मालिक और बगल में एक और सेम खसी मीट का दुकान है। यहाँ पर भी आपको मीट मिलने वाला है। यहाँ पे क्या मुड़वा मीट ही चलता है, मुड़वा चलता है भैया, ज्यादा मुड़वा का डिमांड है ना जी, खाने में मजा भी यही आता है, बहुत अच्छा लगता है है ना। और ये देखो इनके पास भी ये क्या पट काट रहे क्या जी, पट है, पट है। और यहाँ देखो कस्टमर का माल तौला रहा है, पंजरी उजरी मतलब मीट एकदम चकाचक है। भाई साहब ये देख लो, एक नंबर लग रहा है। मीट मुड़ी कितने का है दादा? मुड़ी तीन सौ का है, तीन सौ का। और खसी मीट कैसा दे रहे हैं? छः सौ पचास रुपया दादा। भाई साहब छः सौ पचास किलो यहाँ पे खस्सी का मीट मिलने वाला है। इस साइड पे जो है देखो इनका का मीट वजन होने के बाद अब अपना नंबर आ गया है। मीट तो हम लोग अक्सर खाते हैं, लेकिन इस बार इस बाजार का कुछ बढ़िया सा ट्राई करने वाले हैं, और वो है इनके हाथ में ये देख लो गुता हुआ पंजरी है ना भैया। इसको गुथना भी आसान है, गुथने में थोड़ा सा चाहिए नॉलेज, तभी ना गुथ आएगा। अच्छा अच्छा वो उनके में जा रहा है, हमको लगा हमको दे रहा है। ये देखो अब यहाँ पे वजन हो रहा है। पंजरी का मतलब जो पचौनी लपेट है वो पूरा क्लियर रहता है ना, साफ होल बहुत क्लियर रहता है, जरूरत नहीं उसको फिर धोने का। बहुत बढ़िया। और ये देखो वजन हो चुका है। अपना पंजरी इसको दे दो, टुकड़ा कर दीजिए। हाँ थोड़ा लंबा है। और अब जो है यहाँ पे देख लो पंजरी दो दो टुकड़ा कर दिया जा रहा है। एक्चुअल में क्या खाने में मजा तो गोटा ही आएगा टान टाना के, लेकिन थोड़ा छोटा रहने से क्या है ना, थोड़ा दिखेगा ज्यादा। और यहाँ पे दो पीस हो रहा है, पंजरी का तो टुकड़ा कर रहा है।
थोड़ा ये बताइए दादा, बाजार कौन सा दिन लगता है? ये शनिवार दिन लगता है, दोपहर बाजार बोला जाता है। अच्छा, तो सिर्फ शनिवार को एक दिन का बाजार है। ये बस चालू होता है बाजार 11 बजे से। 11 बजे से आप कितने बजे आते हैं? 11 बजे आ जाते हैं। बहुत बढ़िया। और भाई साहब ये देखो, पंजरी अपना तोला गया है, पीस हो चुका है। तो बाजार के उस पार से हमने खस्सी का पंजरी खरीदा और बनवाने के लिए बहुत ज़्यादा दूर नहीं, बगल में ही आ चुके हैं। और ये देखो यहाँ पे इनका बिल्कुल देसी सिस्टम है और थोड़ा सा जुगाड़ लगाया हुआ है। मतलब बाजार में बराबर हम लोग देखते हैं क्या ईटा मट्टी रहता है, लेकिन यहाँ पे टीना काट कर रखा हुआ है, लेकिन पक रहा है लकड़ी के आज। और इसे जो है भाई कुछ ना कुछ यहाँ पर बनने वाला है। और ये कढ़ाई में बनने वाला अपना मीट, और यहाँ रहा पंजरी। लीजिए दादा, पंजरी ये दे दिया हमने। अब जो है यहाँ पे अपना पंजरी बनना स्टार्ट हो गया है। और देख लो काफ़ी बढ़िया सा क्वांटिटी सरसों तेल का डल चुका है। और यहाँ पर तेल गर्म होने के साथ साथ अब यहाँ पर डल चुका है छौंक में तेजपत्ता। और कुछ जाएगा छौंक में दादा? खाली तेजपत्ता जाएगा कि मिर्चा, हरा मिर्चा जाएगा? हरा मिर्चा भी बहुत अच्छा है। ये देख लो भाई अपना देसी तरीका, हाथ में हरा मिर्चा और दो दो टुकड़ा करके ये सारा डल जाएगा। और अब जो है इसमें मिर्चा डलने के बाद डल चुका है कटा हुआ प्याज। और प्याज का क्वांटिटी देखो क्या बढ़िया सा डला है, मतलब कंजूसी कुछ भी नहीं है, सब दिल खोल के डल रहा है। और अब इसको बढ़िया से जो है भूंजा जाएगा। अब कितना देर भुजाओगे दादा? ऐसे तीन मिनट, तीन चार मिनट लाल हो जाए। प्याज हल्का है, यहाँ पे देख लो प्याज बढ़िया से लाल किया गया है। लाल करने के बाद अब जो है इसमें डाल दिया गया है गुथा हुआ अपना पंजरी। ये देखो कुछ नया और कुछ अलग भाई साहब, आज जो है स्वाद मिलने वाला है। मटन जितना ही टाइम लगता है ये जल्दी बन जाता है, पंजरी थोड़ा लगेगा उतना ही ही लगभग। और पंजरी डलने के साथ साथ अब जो है इसमें डल चुका है नमक, ताकि बढ़िया से जो है पंजरी गलेगा। ये मीट जितना पानी छोड़ता है कि नहीं, नहीं छोड़ेगा पानी, पानी नहीं छोड़ेगा। और ये देखो अब जो है नमक डालने के बाद बढ़िया से जो है इसको मिला दिया जाएगा, ताकि नमक का स्वाद पूरे पंजरी के भीतर तक चला जाए। भाई जब से है इसमें पंजरी डला है उसके बाद इसको जो है ना धीरे धीरे चलाया जा रहा है। यहाँ पर डिमांड भी बहुत रहता है खसी का, बहुत है।
सुने हैं दूर दूर से आदमी लोग भी आता है, इधर बना के खा के जाता है। नहीं और भाई यहाँ पे जो इनका तरीका देखो बनाने का, मेरे को बड़ा बढ़िया लग रहा है। टाइम देके अच्छा से बना रहे हैं। और खस्सी के मीट में क्या है, जब तक आप टाइम नहीं दोगे तब तक आपको मज़ा नहीं आने वाला है। अभी कुछ जाएगा दादा, क्या जाएगा ये अभी और मसला छोड़ेंगे। अच्छा अब जो है यहाँ पे बढ़िया से पंजरी भुजने के बाद अब इनका पीसा हुआ मसाला गाढ़ा एकदम घरेलू पिसला मसाला है, लटका पल है। क्या रहता है इसमें थोड़ बताइएगा। लहसुन है, अच्छा जीरा गोल की सब रहता है। क्या जीरा गोल की सब मिक्स मसाला, मीट वाला मसाला। अच्छा और यहाँ पर देख लो कलर इसका लाल मिर्च भी रहता है, क्या इसम रहता है। और ये क्या है, ये दालचीनी, सब गरम मसाला है। क्या भाई साहब मसाला वगैरह देख लो, बिल्कुल देसी तरीके घर में से कूट काट कर जो है बनाया हुआ है। और अब फिर से जो है इसको बढ़िया से भुना जाएगा। कितना देर अभी और लगेगा इसको बनाने में, लगेगा थोड़ा टाइम, थोड़ा और। यहाँ पर जो है पंजरी अच्छा से मसाला के साथ भुजने के बाद अब इसमें पानी डाल दिया गया है। और पानी डालने के बाद अब बढ़िया से जो है इसको चाहा है ताकि मसाला वगैरह बढ़िया मिक्स हो जाए। और अब लग चुका है ढक्कन। कितना देर लगेगा ढक्कन हटने में दादा? अभी लगेगा पाँच मिनट भी नहीं, मोटा मोटी तो लगभग 10 से 15 मिनट हो चला है। और अब एक बार ढक्कन हटा दिया है। और देख लो यहाँ पर रंगत पानी पूरा सूख चुका है और मीट बड़ा बढ़िया सा दिख रहा है। मीट को ऊपर की ये देख लो, देखो पंजरी सीना एक नंबर देख रहा है, खुशबू बड़ा तगड़ा आ रहा है। आप क्या डाल रहे हैं? धनिया पत्ता डाल रहे हैं। अच्छा तो अब जो है इसमें फाइनल मसाला अपना एम डी एच का मीट मसाला चला गया। और इसी के साथ ये पंजरी बनकर रेडी हो गया है। अब हमको रेट बताइए, क्या रेट लगता है यहाँ पे खसी मीट बनाने का कितना लगेगा? लगेगा पाव का पचास और किलो सौ रुपया। हाँ भाई साहब रेट सुन लो, यहाँ पे सौ किलो मात्र और सौ रुपया जनरली क्या है, बाज़ारों में थोड़ा सा एक्स्ट्रा लगता है, लेकिन यहाँ पे सेम रेट है। और इसी के साथ अपना पचौनी और पंजरे करना क्या है, यहाँ पे तो सखुआ पता है, सखुआ पत्ता नहीं है, चांदी का प्लेट है भाई साहब। चांदी के प्लेट में जो है इसको लगवाएंगे। और उस साइड पे देख रहे हो वो गर्मा गर्म रोटी बन रहा है। ये देख लो रोटी और पंजरी लगवाते हैं, प्लेट पे खाते हैं, टेस्ट और आपको बताते हैं कि कैसा इसका स्वाद होने वाला है।
आपसे हमारी एक रिक्वेस्ट है, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर नए हैं, अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि हम आपको इसी तरह से ढूंढ ढूंढ कर बढ़िया से बढ़िया जगह दिखाने वाले हैं।